हेलो, गुड मॉर्निंग, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं आज के मुख्य 25 बड़ी खबरों को।
झारखंड के मौसम में होगा बदलाव, रविवार तक चार डिग्री गिरेगा तापमान, चलेगी शीतलहर। नए साल से राज्य का मौसम भी बदलने वाला है। मौसम विभाग केंद्र रांची ने बदलाव को लेकर पूर्व अनुमान लगाया है, जिसके मुताबिक रविवार से राज्य में शीतलहर चलने की संभावना है। ऐसा इसलिए होगा क्योंकि तापमान में चार डिग्री तक की गिरावट होगी। बताते चले कि राज्य में हवाओं ने अपना रुख बदला है। धूप तेज जरूर लग रही है, लेकिन हवा में ठंडक भी है। यही ठंडक बढ़ेगी और शीतलहर में तब्दील होगी। बताते चले कि उत्तर भारत में भारी बर्फबारी हुई है। इसी बर्फबारी की वजह से अब झारखंड के मौसम में भी बदलाव संभव है। अगले दो दिनों में न्यूनतम तापमान में तीन से चार डिग्री सेल्सियस की गिरावट आने की संभावना है। सुबह में धुंध के साथ दिन में मौसम साफ रहेगा। ठंडी हवा चलने से शीतलहर भी चलने की संभावना है। झारखंड के उत्तर व मध्य भाग में न्यूनतम तापमान में लगातार गिरावट आ रही है। दूध के दाम में बढ़ोतरी, आज से छप्पन रुपए लीटर मिलेगा सुधा दूध, कीमतें बढ़ी। सुधा दूध की कीमत में बढ़ोतरी की गई है। Bihar state milk cooperative federation limited की रांची इकाई ने कीमतों में बढ़ोतरी की घोषणा की है। आज से एक लीटर सुधा दूध ग्राहकों को छप्पन रुपए में मिलेगा। वहीं आधा लीटर अट्ठाईस रुपए और छह लीटर का कंटेनर तीन सौ तीस रुपए में ग्राहकों को उपलब्ध होगा। यह दर ग्राहकों के लिए तय की गई है। रिटेलर को एक लीटर दूध चौवन रुपए में मिलेगा, आधा लीटर दूध सत्ताईस रुपए और छह लीटर का कंटेनर तीन सौ बारह रुपए में मिलेगा। बताते चले कि अक्टूबर में भी कीमतों में बढ़ोतरी हुई थी, तब न केवल सुधा ने बल्कि मेधा ने भी कीमतें बढ़ाई थी। ग्यारह अक्टूबर से कीमतों में इजाफा हुआ था, तब कीमतों में दो रुपए का इजाफा हुआ था। सुधा का छह लीटर छेना मिल्क दो सौ अट्ठासी रुपए से बढ़कर तीन सौ रुपए कर दिया गया था। फेडरेशन की ओर से कहा गया है कि किसानों की ओर से दूध की कीमतों में बढ़ोतरी की वजह से ऐसा किया जा रहा है। नेशनल गंगा काउंसिलिंग की बैठक में शामिल हुए सीएम हेमंत सोरेन। पीएम नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में आयोजित नेशनल गंगा काउंसिलिंग की बैठक में झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन शामिल हुए। इस बैठक में शामिल होने के लिए शुक्रवार को श्री सोरेन कोलकाता गए। इस बैठक में केंद्रीय मंत्रियों के साथ उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री शामिल हुए। रिम्स में नए साल में दिखेगा बदलाव, चार सौ होमगार्ड की होगी तैनाती, सस्ती और जल्दी दवा उपलब्ध कराने के लिए अमृत फार्मेसी की होगी शुरुआत। नए साल में रिम्स में काफी कुछ बदलने जा रहा है। यहाँ सुरक्षा की कमान चार सौ होमगार्ड के जिम्मे होगा। इसके साथ ही मरीजों को सस्ती और जल्दी दवा मिल सके, इसके लिए अमृत फार्मेसी शुरू की जाएगी। वहीं मॉडर्न कैथ लैब भी स्थापित किया जाएगा। दो सौ सत्तर नर्स की बहाली भी हो चुकी है, इनकी सेवा भी शुरू हो जाएगी। शुक्रवार को रिम्स निदेशक डॉक्टर कामेश्वर प्रसाद ने उक्त जानकारी दी। उन्होंने सरकार के पत्र का हवाला देते हुए बताया कि अब सुरक्षा के लिए आउटसोर्स की जगह होमगार्ड जवानों को लगाया जाएगा। निदेशक ने बताया कि लगातार हो रही रिएजेंट की कमी को जल्द दूर कर लिया जाएगा। इसके लिए रेंटल बेसिस पर दस सालों के लिए पैथोलॉजिकल सेवा शुरू किया जाएगा। इसके लिए टेंडर निकाला गया है, जल्द ही कंपनी का चयन किया जाएगा। कंपनी के जो है सिलेक्शन के साथ ही शुरू कर दिया जाएगा।
इसके शुरू होते ही गरीब मरीजों को बिना किसी परेशानी के जांच की सुविधा मिल सकेगी। 10 साल पुरानी हो चुकी मशीनों को भी बदला जाएगा। बड़ी खबर लोहरदगा से, जहां नक्सलियों के खिलाफ अभियान में पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। पुलिस ने बगरू थाना क्षेत्र के कोरगो जंगल से 200 आईडी और कॉर्डेक्स वायर बरामद किया है। सुरक्षा बलों ने 200 मीटर कॉर्डेक्स वायर भी बरामद किया है। इसे डिस्फ्यूज करने की पहल शुरू की गई है। साथ ही नक्सलियों के हथियार, कारतूस, नक्सली साहित्य, पिट्ठू, मोबाइल फोन, दवा और नक्सलियों के उपयोग के सामान बरामद हुए हैं। सुरक्षा बलों ने नक्सलियों के एक बड़े मंसूबों पर पानी फेर दिया है। सुरक्षा बलों को नुकसान पहुंचाने के लिए नक्सलियों ने साजिश रची थी। सुरक्षा बलों के द्वारा सघन सर्च अभियान चलाया जा रहा है।
खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर।
छेड़खानी करने वालों की खैर नहीं, हजारीबाग एसपी की चेतावनी। साल 2022 समाप्त होने वाला है, साथ ही नए साल 2023 का आगाज होने जा रहा है। ऐसे में सभी लोग खासकर युवा वर्ग मस्ती के मूड में हैं, लेकिन मस्ती के दौरान अगर हुड़दंगबाजी की तो हजारीबाग पुलिस उन्हें छोड़ेगी नहीं। एसपी मनोज रतन चौथे ने इस मामले में काफी सख्त हैं। एसपी ने स्पष्ट किया है कि पिकनिक स्पॉट्स, शहर के विभिन्न इलाके जहां भीड़ भाड़ रहती है, वहां इस बार सादे लिबास में पदाधिकारी और बल की प्रतिनियुक्ति की जाएगी। कोई भी व्यक्ति अगर छेड़खानी की तो उनकी खैर नहीं होगी। हजारीबाग पुलिस चाहती है कि नए वर्ष के दौरान 1 जनवरी को किसी भी व्यक्ति की मौत शराब पीकर या सड़क दुर्घटना में नहीं हो। इसको देखते हुए विशेष रूप से तैयारी की गई है। अभिनेत्री रिया की हत्या मामले में देवर भी गिरफ्तार, हजारीबाग में हुआ अंतिम संस्कार। हजारीबाग की नागपुरी खोरठा फिल्मों की अभिनेत्री ईसा आलिया उर्फ रिया कुमारी की हत्या के मामले में पश्चिम बंगाल पुलिस ने उसके देवर संदीप कुमार को भी गिरफ्तार कर लिया है। ईसा उर्फ रिया के भाई अजय कुमार राणा की ओर से दर्ज कराई गई एफआईआर के आधार पर पुलिस ने यह कार्रवाई की है। इस मामले में रिया के पति प्रकाश अलबेला को पहले ही गिरफ्तार किया गया है। पुलिस प्रकाश की पहली पत्नी श्रद्धा देवी को भी गिरफ्तार कर सकती है। इधर रिया का अंतिम संस्कार शुक्रवार को हजारीबाग के खिरगांव स्थित मुक्तिधाम में किया गया। उसके घर के लोग हजारीबाग जिले के चौपारण प्रखंड अंतर्गत महोदी स्थित पैतृक गांव में उसका अंतिम संस्कार करना चाहते थे, लेकिन गांव के कुछ लोगों ने जाति समाज की परंपरा की दुहाई देते हुए स्थानीय शमशान घाट पर उसके अंतिम संस्कार का विरोध किया। सीएम हेमंत सोरेन, राज्यपाल सहित झारखंड के दिग्गज नेताओं ने पीएम मोदी की मां को दी श्रद्धांजलि। पीएम मोदी की मां के निधन की खबर से राजनीतिक गलियारों में शोक की लहर है। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, राज्यपाल रमेश बैस सहित कई दिग्गज नेताओं ने शोक प्रकट किया।
सीएम हेमंत सोरेन ने ट्वीट कर लिखा है कि माननीय पीएम जी की माताजी के निधन का समाचार सुनकर गहरा दुख हुआ। माता पिता का नुकसान अपूरणीय है और दुख की इस घड़ी में मैं अपनी संवेदना व्यक्त करता हूं। उनकी दिवंगत आत्मा को शांति मिले। वहीं झारखंड के राज्यपाल रमेश बैस ने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से ट्वीट कर हीराबा के निधन पर शोक व्यक्त किया। रमेश बैस ने लिखा है कि माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की मां हीराबा के निधन का समाचार सुनकर मुझे गहरा दुख हुआ। देश को यशस्वी नेतृत्व देने वाली एक तपस्वी व कर्मयोगी मां सदैव स्मरण की जाएगी। दुख की इस घड़ी में प्रधानमंत्री जी एवं उनके परिजनों के प्रति मैं अपनी संवेदना व्यक्त करता हूं। वहीं बीजेपी नेता और पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने लिखा है कि मां की कमी को कोई पूरा नहीं कर सकता है। आप जैसी जो है कर्मयोगी पुत्र को जन्म देने वाली जो है दिव्य आत्मा का जो है सरल और सदा जीवन सभी के लिए प्रेरणादायक बना रहेगा। हाथ से हाथ जोड़ो अभियान को बूथ स्तर तक ले जाने का होगा काम, डॉक्टर रूपम। आज देश में फैले नफरत के माहौल में राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा कार्यक्रम सफलतापूर्वक कर रहे हैं। इसमें हर जाति, धर्म, समुदाय के लोग उनके साथ कदम से कदम मिलाकर चल रहे हैं। झारखंड में भी भारत जोड़ो उपयात्रा सफल रहा। यह बातें कांग्रेस भवन रांची में अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी ओबीसी विभाग की कोऑर्डिनेट सह कांग्रेस ओबीसी विभाग की झारखंड प्रभारी डॉक्टर रूपम ने कही। उन्होंने कहा कि इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए हाथ से हाथ जोड़ो अभियान के तहत 26 जनवरी से प्रखंड से पंचायत बूथ स्तर तक ले जाने का कार्य ओबीसी विभाग द्वारा मजबूती से किया जाएगा। लोन लेने ग्राहक बनकर आए अपराधी लूट की घटना को दिया अंजाम। पलामू के विश्रामपुर में शुक्रवार को दिन दहाड़े बाइक सवार अज्ञात अपराधियों ने बंधन बैंक के कलेक्शन सेंटर से लूट की घटना को अंजाम दिया है। बताया जा रहा है कि तीन से चार की संख्या में आए सभी अपराधी लोन लेने की बात कर रहे थे, जिसके बाद उन्होंने कलेक्शन सेंटर में लूटपाट की घटना को अंजाम दिया। घटना को अंजाम देने के बाद सभी अपराधी मौके से फरार हो गए हैं। वहीं घटना की सूचना पर विश्रामपुर के एसडीपीओ सुरजीत कुमार और नामा बाजार थाना प्रभारी घटनास्थल पर पहुंचे, जहां उन्होंने घटना से संबंधित जानकारी ली। एसडीपीओ ने बताया कि छानबीन के दौरान पता चला है कि सभी अपराधी लोन लेने के बहाने सेंटर पहुंचे थे, जिसके बाद उन लोगों ने हालात का जायजा लिया और चालीस हजार रुपए लूट कर ले गए। फिलहाल पुलिस मामले की तफ्तीश में जुटी है। झारखंड के नौ आईपीएस अधिकारियों को सिलेक्शन ग्रेड में प्रमोशन। झारखंड कैडर के 2010 बैच के नौ आईपीएस अधिकारियों को सिलेक्शन ग्रेड में प्रोन्नति दी गई है। इनमें जैप वन समादेष्टा Y S Ramesh, CID SP Karthik S, ATS SP Surendra Kumar Jha, Hazaribagh SP Manoj Ratan Chaudhary, CID SP Sandhya Rani Mehta, JAP दस कमांडेंट धनंजय कुमार सिंह, जैप चार कमांडेंट अश्वनी कुमार सिन्हा, शैलेंद्र प्रसाद वर्णवाल और कुमार रविशंकर शामिल हैं। इससे लेकर गृह विभाग ने अधिसूचना जारी कर दी है।
सिमडेगा पुलिस ने रांची से अंतर्राज्यीय डीजल चोर गिरोह के चार सदस्यों को किया गिरफ्तार, 400 लीटर डीजल भी बरामद। सिमडेगा में लगातार डीजल चोरी की घटना सामने आ रही है। सिमडेगा पुलिस ने अंतर्राज्यीय डीजल चोर गिरोह का पर्दाफाश करते हुए गिरोह के चार सदस्यों को रांची से गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। साथ ही पुलिस ने करीब 400 लीटर डीजल भी बरामद किया है। सभी आरोपी उत्तर प्रदेश के मेरठ के रहने वाले बताए जा रहे हैं। जिले में डीजल चोर गिरोह का पूरी तरह से आतंक ट्रक चालकों पर मंडरा रहा था। जिले के कई थाना इलाकों में ट्रकों की टंकी को तोड़कर डीजल चोरी की घटना को अंजाम लगातार दिया जा रहा था। गिरिडीह के देवरी में खेलने के दौरान पानी के टब में बच्ची गिरी, हुई मौत। खेलने के दौरान पानी के टब में गिर जाने से चौदह माह की बच्ची की मौत हो गई। घटना गिरिडीह जिला अंतर्गत देवरी थाना क्षेत्र के बेरोडी गांव में हुई है। जानकारी के मुताबिक बेरोडी गांव निवासी प्रदीप वर्मा की बेटी प्रियल कुमारी उर्फ प्रिया शुक्रवार को खेलने के क्रम में पानी की टब में गिर गई। पानी टब में गिरी बच्ची की गंभीर स्थिति को देखते हुए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र देवरी लाया गया, जहां पर नाजुक स्थिति को देखकर गिरिडीह रेफर कर दिया गया, लेकिन अस्पताल ले जाने के क्रम में रास्ते में बच्ची की मौत हो गई। बच्ची की मौत से गांव में मातम पसर गया है। आदमखोर तेंदुआ को मारने के लिए हैदराबाद से आएंगे फेमस शूटर नवाब सफत अली खान। गढ़वा में बच्चों का शिकार कर रहे तेंदुआ को आधिकारिक रूप से आदमखोर घोषित कर दिया गया है। तेंदुआ को मारने के लिए शूटर बुलाया जा रहा है। इसके लिए हैदराबाद के चर्चित जंगली जानवरों के शूटर नवाब सफत अली खान से संपर्क किया गया है। कहा जा रहा है कि वह एक सप्ताह के अंदर आ जाएंगे। दक्षिणी वन प्रमंडल पदाधिकारी शशि कुमार ने प्रधान मुख्य वन संरक्षण वन्य प्राणी सह मुख्य वन्य प्राणी प्रतिपालक रांची को इसको लेकर पत्र लिखा है, जिसमें उन्होंने कहा है कि लोगों को मारने वाला तेंदुआ वयस्क है, उसे केज वयस्क है, उसे केज जाल आदि लगाने एवं जो है कैमरा ट्रैप व ड्रोन का इस्तेमाल करने के बाद भी पकड़ने में सफलता नहीं मिली है। इसलिए वन्य प्राणी संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की धारा दो ए के तहत उसे मारने की अनुमति दी जाए। चुनाव कार्य से हटाए गए देवघर डीसी मंजूनाथ भजंत्री डीडीसी होंगे जिला निर्वाचन पदाधिकारी। भारत निर्वाचन आयोग ने देवघर डीसी मंजूनाथ भजंत्री को चुनाव कार्य से हटा दिया है। देवघर जिले में चुनाव कार्यों के संचालन का जिम्मा डीडीसी को सौंपा है। अब देवघर के जिला निर्वाचन पदाधिकारी के रूप में डीडीसी सभी निर्वाचन संबंधित कार्यों का संचालन करेंगे। इससे पूर्व जिला निर्वाचन पदाधिकारी की भूमिका में डीसी मंजूनाथ भजंत्री थे। इस संबंध में भारत निर्वाचन आयोग ने अधिसूचना जारी कर दी है। दरअसल बीते मधुपुर विधानसभा के लिए हुए उपचुनाव के दौरान गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने चुनाव आयोग को शिकायत दर्ज कराई थी। शिकायत के मद्देनजर आयोग ने उक्त जो है आशय का निर्देश जारी किया है। इस तरह देवघर डीसी को लेकर भारत निर्वाचन आयोग ने अपनी स्थिति साफ कर दी है।
राज्य में राजनीतिक गतिविधियों को और तेज करेगी भाजपा, अमित शाह करेंगे हर जिले का दौरा। झारखंड में नए सिरे से राजनीतिक सरगर्मी तेज होगी। भाजपा आला कमान ने राज्य में गतिविधियां बढ़ाने का निर्णय किया है। इसी कड़ी में हाल में ही भाजपा के राष्ट्रीय महामंत्री सुनील बंसल राज्य के दौरे पर आए थे। उन्होंने अपने जो प्रवास के क्रम में कई वरीय नेताओं से विचार विमर्श किया, समाज के विभिन्न तबके के प्रबुद्ध लोगों से मुलाकात कर राज्य से संबंधित जानकारी ली, संगठन को धार देने के लिए टिप्स भी दिए। अब पार्टी के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष शाह, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह इस प्रक्रिया को और आगे बढ़ाएंगे। उनका दौरा 7 जनवरी को प्रस्तावित है। राज्य में चुनावी अभियान आरंभ करने के लिए उन्होंने कोल्हान प्रमंडल के मुख्यालय चाईबासा को चुना है। तय कार्यक्रम के मुताबिक वे वहां प्रदेश स्तर के वरिष्ठ नेताओं संग बैठक कर दिशा निर्देश देंगे। इसमें प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश, भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी, संगठन महामंत्री जो है नागेंद्र नाथ त्रिपाठी भाग लेंगे। वे पार्टी की चाईबासा जिला समिति के नेताओं संग भी बैठक करेंगे। इसमें आगामी चुनाव को ध्यान में रखते हुए रणनीति बनेगी। हजारीबाग में पत्रकार की दुकान पर गोलीबारी, पीएलएफआई ने ली जिम्मेवारी। हजारीबाग के चौपारण प्रखंड में एक दैनिक अखबार के पत्रकार शशि शेखर की मोबाइल दुकान में गुरुवार की रात लगभग आठ बज के पंद्रह मिनट पर अज्ञात अपराधियों ने बंद दुकान के बाहर पीएलएफआई के नाम पर एक पर्चा चिपकाया। उसके बाद पिस्टल लहराते हुए 7 से 8 फायरिंग कर दी। इससे दुकान की शटर में छेद होकर शीशा पूरी तरह से टूट गया। यह खबर क्षेत्र में आग की तरह फैल गई। घटना की सूचना मिलते ही थाना प्रभारी पुलिस बल के साथ घटनास्थल पर पहुंची और वारदात की जानकारी लेते हुए गोली के खोखे को कब्जे में लेकर छानबीन शुरू कर दी है। बड़ा बयान, 2024 में झारखंड को भाजपा से मुक्ति दिलाने का है संकल्प सुप्रीमो। वर्ष 2023 झामुमो और झारखंड के लिए नई चुनौतियों का वर्ष होगा। अपने विरोधियों को बता दूं कि झामुमो अपने गठन से ही संघर्षों से जूझकर आगे बढ़ा है। यह बातें झामुमो नेता सुप्रीमो भट्टाचार्य ने शुक्रवार को मीडिया से कही। उन्होंने कहा है कि वर्ष 2023 राजनीतिक तौर पर झामुमो का संकल्प वर्ष होगा। संकल्प होगा कि 2024 में झारखंड को भाजपा से मुक्ति दिलाई जाए। उन्होंने कहा है कि हेमंत सरकार के 3 साल सफलतापूर्वक पूरे करने के दूसरे दिन यह खबर आई कि अमित शाह 7 जनवरी को चाईबासा दौरे पर आ रहे हैं। 3 साल की यही उपलब्धि है कि गृह मंत्री भाजपा को मजबूत करने खुद झारखंड आ रहे हैं। उनका इस दौरे से साफ है कि भाजपा नेताओं में जबरदस्त बौखलाहट है। यह दौरा उस संसदीय सीट पर हो रहा है जहां भाजपा का एक भी जनप्रतिनिधि नहीं है। इससे साफ है कि भाजपा जान चुकी है कि आगामी लोकसभा चुनाव में उसकी दिशा और दशा क्या होगी। दर्दनाक सड़क हादसा। सड़क हादसे में 2 युवकों की मौत एवं एक घायल। घायल का सदर अस्पताल में इलाज जारी। बड़ी खबर सिमडेगा से, जहां ठेठई टांगर थाना क्षेत्र के अर्जुन ढोड़ा के पास सड़क हादसे में 2 लोगों की मौत हो गई। एक बाइक पर सवार होकर 3 लोग कहीं जा रहे थे। अचानक मोटरसाइकिल से तीनों गिर पड़े और गिरने के साथ ही सामने से आ रही ट्रक ने 2 लोगों को अपनी चपेट में ले लिया। घटना के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने सभी को सदर अस्पताल लाया, जहां चिकित्सकों ने 2 लोगों को मृत घोषित कर दिया।
झारखंड में 22 साल के बाद भी प्राथमिक शिक्षा कमजोर, स्कूलों में बच्चों के बैठने के लिए बेंच नहीं। पूर्व विधायक बंधु तिर्की बोले, सरकार के पास संसाधन की नहीं, इच्छा शक्ति की कमी। झारखंड स्थापना के 22 वर्षों के बाद भी शिक्षा की स्थिति और इसके स्तर में सुधार नहीं आया है। पूर्व विधायक बंधु तिर्की ने राज्य की शिक्षा व्यवस्था पर तीखी टिप्पणी की है। बंधु तिर्की ने कहा है कि राज्य में इक्कीस हजार प्राथमिक विद्यालय हैं, जिसमें से साढ़े अठारह हजार वैसे उत्क्रमित स्कूल हैं जो सर्व शिक्षा अभियान के तहत चल रहे हैं। इसके अलावा पाँच सौ नौ प्राथमिक विद्यालय हैं। संसाधन की नहीं, सरकार के पास इच्छा शक्ति की कमी है। बंधु तिर्की ने हाथ से हाथ जोड़ो अभियान को बूथ स्तर तक ले जाने का होगा काम। डॉक्टर रूपम। आज देश में फैले नफरत के माहौल में राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा कार्यक्रम सफलतापूर्वक कर रहे हैं। इसमें हर जाति, धर्म, समुदाय के लोग उनके साथ कदम से कदम मिलाकर चल रहे हैं। झारखंड में भी भारत जोड़ो उपयात्रा सफल रहा। यह बातें कांग्रेस भवन रांची में अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी ओबीसी विभाग की कोऑर्डिनेट सह कांग्रेस ओबीसी विभाग की झारखंड प्रभारी डॉक्टर रूपम ने कही। उन्होंने कहा है कि इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए हाथ से हाथ जोड़ो अभियान के तहत 26 जनवरी से प्रखंड से पंचायत बूथ स्तर तक ले जाने का कार्य ओबीसी विभाग द्वारा मजबूती से किया जाएगा। कोडरमा में जन्मदिन की पार्टी में सिक्सर से काटा केक, बिहार के दो युवक गिरफ्तार। तिलैया थाना क्षेत्र में जन्मदिन की पार्टी में सिक्सर से केक काटने का एक मामला सामने आया है। एसपी को सूचना मिलते ही पुलिस त्वरित कार्रवाई करते हुए दो युवकों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार दोनों युवक बिहार के बताए जा रहे हैं। हजारीबाग के पुलिस लाइन क्वार्टर में युवती की हत्या का खुलासा, पुलिसकर्मी का बेटा और दोस्त निकला आरोपी। हजारीबाग के पुलिस लाइन क्वार्टर में युवती की हत्या की गुत्थी पुलिस ने सुलझा ली है। इस मामले में आरोपी पुलिसकर्मी का बेटा और दोस्त निकला। पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार आरोपियों में पलामू के कंदाखाड़ थाना क्षेत्र निवासी आशीष कुमार पिता परशुराम राम और जो है लेस्लीगंज थाना क्षेत्र के लोटवा गांव निवासी करण कुमार पिता तुलसीराम हैं। मालूम हो कि गत 20 दिसंबर 2022 को हजारीबाग पुलिस लाइन में स्थित पुलिसकर्मी परशुराम राम के क्वार्टर से टाटीझरिया जो है झरपो गांव की रिंकी कुमारी की हत्या हुई थी। इस मामले को लेकर लोहसिंघना थाना के पुलिस ने पुलिसकर्मी जो है परशुराम राम को गिरफ्तार कर 22 दिसंबर को जेल भेज दिया था। बायोमेट्रिक उपस्थिति का आज से बहिष्कार करेंगे राज्य के चिकित्सक। राज्य सरकार के अधीन कार्यरत सभी चिकित्सक शनिवार से बायोमेट्रिक उपस्थिति दर्ज नहीं करेंगे। ये चिकित्सक दिसंबर माह से बायोमेट्रिक उपस्थिति के आधार पर वेतन भुगतान के आदेश का विरोध कर रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग ने अस्पतालों में उपस्थिति सुनिश्चित कराने को लेकर चिकित्सक व कर्मी समेत आउटसोर्स कर्मियों के लिए भी बायोमेट्रिक उपस्थिति अनिवार्य कर दिया है। इसमें जिसकी उपस्थिति जितने दिन की होगी उतने ही दिन का वेतन भुगतान होगा। झारखंड राज्य स्वास्थ्य सेवा संघ झासा इसका विरोध कर रहा है। झासा के सचिव डॉक्टर ठाकुर मृत्युंजय सिंह ने कहा है कि चिकित्सक अपनी ड्यूटी करेंगे, लेकिन अपनी उपस्थिति पंजी में दर्ज करेंगे। सभी सदस्य चिकित्सक बायोमेट्रिक उपस्थिति का बहिष्कार करेंगे।
तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल न्यूज झारखंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।